हाय हाय स्टूडेंट, आज हम आप लोग के बीच में sst sst का जो है आंसर की लेकर आए हैं। आंसर की, आंसर की में हम क्या करेंगे, यहाँ पर आंसर की के बारे में आज के जो एग्ज़ाम हुआ है तीस, 30/11/2021 के जो sst का एग्ज़ाम हुआ उसका आंसर की लेकर आए हैं। I hope ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आप लोग के लिए होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग आपके आंसर की बताने वाले हैं। आप लोग जो है आंसर की मिला सकते हैं अपने क्वेश्चन से, कितना आपको नंबर आया आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। चूँकि इस वीडियो में हम एक से लेकर, एक से लेकर वो पचास क्वेश्चन, एक से लेकर साठ क्वेश्चन, चूँकि sst में one two, one two sixty question होते हैं, वन टू सिक्सटी क्वेश्चन है, जिसमें से पचास क्वेश्चन का जो है वो जवाब देना है। ठीक है, पचास क्वेश्चन का जवाब देना है। एक क्वेश्चन जो है, प्रत्येक क्वेश्चन जो है, ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन जो है वो zero point, zero point eight marks का है। ठीक है, ज़ीरो पॉइंट एट मार्क्स का है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पचास में, पचास क्वेश्चन में आप कितना क्वेश्चन बनाए हैं, ठीक है, और कितना क्वेश्चन जो है आपका सही है। एक बेहतरीन और सटीक जानकारी लेकर आए हैं। इसमें अब जितना नंबर आएगा उसमें ज़ीरो पॉइंट एट नंबर से गुना कर दीजिएगा, आपका मार्क्स निकल जाएगा। वो भी हम आपको निकाल कर बतलाएंगे। ठीक है, तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। ठीक है, वन का जो है वन, थोड़ा सा जूम कर देते हैं, वन का डी, टू का ए, ठीक है, टू का ए, ये सेट जो है, चूंकि सबके sst जो है सबका सेट जो है वो फोर रहा है, सेट कभी बदलने वाले नहीं है, सेम सेट आने वाले हैं एग्जाम में। ठीक है, तो वन का डी, टू का ए, थ्री का ए, फोर का ए, फाइव का बी, सिक्स का ए। और एक मजे की बात बताता हूँ आप लोग के, आज एग्जाम में जो है कॉमन चीज़ देखने को मिला है कि सबसे ज़्यादा जो ऑप्शन सही है, वो सबसे ज़्यादा ऑप्शन अगर सही है तो वो ऑप्शन नंबर ए है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमेशा ज़्यादातर चांस है ए और बी में हमेशा पॉजिटिव होता है। ए सबसे ज़्यादा आज का जो है वो ऑप्शन सही है। ठीक है, सिक्स का जो हो गया ए। अब देखते हैं सेवन से, सेवन का सी, एट का ए, नाइन का सी, टेन का C, eleven A, twelve B, twelve B, twelve का B, thirteen A, fourteen B, fifteen C, sixteen D, seventeen B और eighteen C, eighteen C, eighteen C, eighteen C, nineteen D, twenty A, twenty A. अब एक से बीस तक क्वेश्चन था जिसमें से आपको जो है अठारह क्वेश्चन का जवाब देना था, क्योंकि बीस तक नहीं चौबीस क्वेश्चन में, ये बीस क्वेश्चन हैं, बीस क्वेश्चन हम करवा दिए हैं। अब देखते हैं इक्कीस से, इक्कीस क्वेश्चन जो है, इक्कीस का बी, बाईस का डी, तेईस का डी, चौबीस का डी और पच्चीस का डी। ठीक है, छब्बीस में बताता हूँ, छब्बीस जो है बताता हूँ, छब्बीस, छब्बीस, सत्ताईस का ए, अट्ठाईस का डी, उनतीस डी, तीस बी, तीस बी, इकतीस बी, बत्तीस डी, बत्तीस डी, ठीक है, बत्तीस का डी, तैंतीस डी, सॉरी बत्तीस डी, तैंतीस ए, चौंतीस ए, पैंतीस ए। एक बात बताता हूँ, बच्चे जब लगातार ऑप्शन जो है सेम करने लगते हैं तो उसके अंदर में डाउट होने लगता है, अरे हम बार बार एक ही ऑप्शन को लिख रहे, कहीं गलती तो नहीं है। ऐसा नहीं होता है, अगर आंसर सही है तो लगातार हो सकता है, ठीक है, तो घबराने की बात नहीं है। थर्टी सेवन का डी, थर्टी एट का ए, थर्टी एट का ए, थर्टी नाइन का सी और फोर्टी नंबर क्वेश्चन एक बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन था, फोर्टी नंबर क्वेश्चन जिसका ऑप्शन नंबर ए मैच जो है वो ए और सी वो सेम था, ए में सेम जो ऑप्शन था वही सी में भी था। तो जिसने भी अगर फोर्टी नंबर क्वेश्चन किया है फोर्टी नंबर क्वेश्चन किया है तो उसका ए भी सही है, अगर ए में टिक लगाया है, कलर किया है तो उसको भी नंबर मिलेगा। जो सी किया है, ठीक है, जो सी भी टिक लगाया है उसको भी नंबर मिलने वाला है, किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए ठीक है। और फोर्टी का ए, फोर्टी का ए तो एक से चालीस तक हम देख सकते हैं, और जिसे छूट गया होगा तो आराम से ये बैक वीडियो को फिर से एक बार देख सकते हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, कमेंट कीजिएगा तो इसका पीडीएफ भी हम आप लोग के सामने भेज देंगे, ठीक है। अब देखते हैं फोर्टी टू, फोर्टी टू से लेकर सिक्सटी तक, forty two to sixty two, sixty तक, तो फोर्टी टू का ए, फोर्टी थ्री का ए, फोर्टी फोर का सी, फोर्टी फाइव का सी, फोर्टी सिक्स का ए, फोर्टी सेवन का ए, फोर्टी सेवन का ए, ठीक है ना। चलिए ठीक है, फोर्टी सेवन का ए, फोर्टी सेवन हो गया। फोर्टी एट का ए, फोर्टी नाइन का सी, फोर फिफ्टी का डी, फिफ्टी वन का बी, फिफ्टी टू का ए, फिफ्टी टू का ए, फिफ्टी टू का ए और फिफ्टी फोर का सी, फिफ्टी फाइव का बी, फिफ्टी सिक्स का सी, फिफ्टी सेवन का ए, फिफ्टी एट का डी और फिफ्टी नाइन का सी, फिफ्टी नाइन का सी, ठीक है। और आपके जो लास्ट होगा, ठीक है, वो लास्ट है सिक्सटी, सिक्सटी का ए, चूँकि थर्टी फाइव आपको हम छोड़े थे तो थर्टी फाइव का बी हो गया, ठीक है, थर्टी फाइव का बी, और एक फिफ्टी थ्री भी छोड़े थे, ठीक है, और फिफ्टी थ्री का जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। आप एक से लेकर साठ तक के क्वेश्चन को आपने मिला लिया है, एक से लेकर साठ क्वेश्चन को जो है आप भली भांति बना लिए हैं, ठीक है। तो आपको कितना नंबर आ गया, सपोज कीजिए आपको आ गया फोर्टी सिक्स आ गया है, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन आया है आपको, पचास में से जो है फोर्टी सिक्स क्वेश्चन आपने बनाया है, उसमें आपको ज़ीरो पॉइंट एट से गुना कर देना है, ठीक है। ज़ीरो पॉइंट एट से जब गुना कर देंगे जो आएगा सो आंसर आठ छक अड़तालीस हासिल चार और आठ चौक बत्तीस, बत्तीस और चार छत्तीस, आपको जो नंबर आया, अगर 46 आपने बनाया है तो 36.8 आपको 36.8 नंबर आ गया, ठीक है। आपको 36.8 कितना में, 40 नंबर में जो आपका जो काउंट होगा वो 40 नंबर में ऐसे नंबर जो है काउंट होता है, ठीक है ना। होप आप लोग ये समझ गए होंगे। अगर किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नए आंसर की के साथ, ठीक है, बने रहें। धन्यवाद।